Hello Everyone, आज की इस Video में हम बात करने वाले हैं carni Q Tablet के बारे में, जो कि इस टैबलेट का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा शारीरिक कमजोरी, नसों में कमजोरी, इसके अलावा इसे और भी बहुत से पर्पज़ों में इस्तेमाल किया जाता है। तो आज की इस Video में हम यही बात करने वाले हैं carni Q Tablet के बारे में। इसमें कॉम्बिनेशन क्या है, हर पर्टिकुलर कॉम्बिनेशन का क्या काम है, कौन-कौन से पर्पज़ों में इस्तेमाल करते हैं, क्या डोज है, क्या नुकसान है, किसे नहीं लेना है, यह सभी बातें हम इस Video में बात करने वाले हैं। तो बात करते हैं carni Q Tablet, जो कि आपके पास के मेडिकल स्टोर पर बहुत ही आसानी से अवेलेबल हो जाता है। T T T T K health care company की बनाई हुई मेडिसिन है। दस टैबलेट की पैकिंग आती है और इसकी प्राइस की बात करें तो ये आपको तीन सौ से लेकर के साढ़े तीन सौ रुपये की प्राइस में अवेलेबल हो जाता है और इसका प्राइस फ्लक्चुएट होता रहता है। अब बात करते हैं carni Q Tablet में क्या-क्या कॉम्बिनेशन है। तो इसमें आपको काफ़ी अच्छे अच्छे कॉम्बिनेशन अवेलेबल हो जाते हैं, जैसे कि लीवोकार्निटिन जो कि हर एक टैबलेट में पाँच सौ एम जी अवेलेबल हो जाता है, Co Enzyme Q10 जो कि हर एक टैबलेट में फिफ्टी एम जी, इसके अलावा जिंक जो कि हर एक टैबलेट में फाइव एम जी, लाइकोपेन जो कि हर एक टैबलेट में आपको पच्चीस सौ एम सी जी अवेलेबल हो जाता है। इसके अलावा Astaxanthin है जो कि आठ ग्राम अवेलेबल हो जाता है। अब बात करते हैं इन सभी कॉम्बिनेशनों का क्या काम है। तो पहला कॉम्बिनेशन जो कि लीवोकार्निटिन है, जो कि इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा एनर्जी को प्रोड्यूस करने में इस्तेमाल करते हैं, बॉडी में एनर्जी को मेंटेन रखने में काफ़ी कारगर होता है। इसके अलावा मसल्स मोमेंटम में काफ़ी इंप्रूवमेंट लाने में मदद करता है। इसके अलावा यह हार्ट या ब्रेन के फंक्शंस को इम्प्रूव करने में काफ़ी इस्तेमाल किया जाता है लीवोकार्निटिन का। इसके अलावा Co Enzyme Q10 है, जो कि इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा और इसे मल्टीपल पर्पज़ों में इस्तेमाल किया जाता है, जैसे कि हार्ट को हेल्दी बनाए रखने के लिए इस्तेमाल करते हैं, नर्वस सिस्टम में माइग्रेन की समस्या होती है तो उन सभी कंडीशनों में दिया जाता है। इसके अलावा मसल्स फटीग की समस्या होती है, मांसपेशियों में दर्द या मांसपेशियों में फटीग आ जाता है या मांसपेशियों में कमजोरी होती है तो उन सभी कंडीशनों में इस्तेमाल करते हैं। किसी प्रकार का स्किन डैमेज होने की समस्या होती है तो उन सभी कंडीशनों में दिया जाता है। ब्रेन या लंग्स से जुड़ा किसी प्रकार का कोई डिसीज़ है तो उन सभी कंडीशनों में दिया जाता है। इसके अलावा डायबिटीज़ के पेशेंट्स में भी इस्तेमाल करने के लिए देते हैं। इसके अलावा इसे फाइब्रोमायल्जिया के पर्पज़ में इस्तेमाल किया जाता है, जो कि नसों में चुभन जैसी महसूस होती है, नसों में कमजोरी होता है, नसों में दर्द की समस्या होती है, तो उन सभी कंडीशनों में Co Enzyme Q10 काफ़ी अच्छा वर्क करता है। इसके अलावा जो अगला कॉम्बिनेशन है इसमें लाइकोपेन, जो कि इसका इस्तेमाल खून की कमी को दूर करने में काफ़ी कारगर होता है, स्किन को हेल्दी बनाता है, बोन्स को हेल्दी बनाता है, ब्लड की डेफिशिएंसी होती है तो उनको पूरा करने में लाइकोपेन काफ़ी कारगर होता है। इसके साथ ही साथ जो अगला कॉम्बिनेशन है Astaxanthin, जो कि एक तरीके का बहुत ही अच्छा एंटीऑक्सीडेंट है, जो कि इसका इस्तेमाल एथलेटिक परफॉर्मेंस को इम्प्रूव करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। एंटी एजिंग है, बढ़ते उम्र के साथ जो भी स्किन में गिरावट आती है तो उनको मेंटेन रखने में काफ़ी कारगर होता है। इसके अलावा अल्जाइमर के पर्पज़ में इस्तेमाल किया जाता है। कोई भी चीज़ भूलने की समस्या होती है तो उन सभी कंडीशनों में Astaxanthin काफ़ी कारगर होता है। इसके अलावा इसमें आपको जिंक अवेलेबल हो जाता है, जो कि इसका इस्तेमाल इम्यून सिस्टम को इम्प्रूव करने के लिए इस्तेमाल करते हैं, रोग प्रतिरोधक क्षमता को अच्छा करता है, मेटाबॉलिज्म फंक्शंस को इम्प्रूव करता है। किसी प्रकार का कोई जख्म पुराना नहीं हील हो पाता है तो उनको हील करने में काफ़ी कारगर होता है। इसके साथ ही साथ जिंक एक बहुत ही अच्छा एंटीऑक्सीडेंट है। इस मेडिसिन में ज़्यादातर एंटीऑक्सीडेंट्स मिलकर के बनाए गए हैं, जो कि बॉडी में से किसी प्रकार की कोई भी कोई भी समस्या होता है तो उनको डिटॉक्स करने में काफ़ी कारगर होता है। इसके साथ ही साथ carni Q ten का इस्तेमाल स्पर्म काउंट को इम्प्रूव करने के लिए, स्पर्म की क्वालिटी को इम्प्रूव करने के लिए भी इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा इसका इस्तेमाल बॉडी बिल्डिंग पर्पज़ में भी इसे इस्तेमाल करने के लिए दिया जाता है। तो इन सभी कंडीशनों में carni Q Tablet का इस्तेमाल करते हैं, इनके बेनिफिट हैं और इसका इस्तेमाल मल्टीपल पर्पज़ों में किया जाता है। तो यही था इसके फ़ायदे के बारे में। बात करें इसमें क्या डोज होता है तो डोज डिपेंड करता है कि आपकी एज, हेल्थ कंडीशन और आप इसे किस पर्पज़ में ले रहे हैं, उस हिसाब से इसका डोज का कंफर्मेशन होता है। नॉर्मली इसे दिन में एक बार रात को सोते वक्त खाना खाने के बाद आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका डोज का कंफर्मेशन, इस दवा को लेना है या नहीं लेना है, इन सभी बातों का कंफर्मेशन डॉक्टर की देख देख में करते हैं तो आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होगा। बात करें किसे नहीं लेना है, अगर आप प्रेग्नेंट लेडी हैं, ब्रेस्ट फीडिंग मदर हैं, किसी भी प्रकार का आपको कोई भी क्रिटिकल मेडिकल कंडीशन में कोई मेडिसिन का कोर्स चल रहा है तो उन सभी कंडीशनों में आप इसे इस्तेमाल ना करें। बात करें क्या नुकसान हो सकता है, अगर आपको सूट नहीं करता है तो वॉमिटिंग, सर में दर्द, त्वचा में लालीपन, बहुत ज़्यादा नींद आना, भूख न लगना, सर में दर्द होना, लूज मोशन होना, इस तरीके के नुकसान देखने को मिल सकता है। तो यही था carni Q Tablet के बारे में जानकारी। अगर आपको वीडियो या जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको यह वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching.